दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं Urmilesh. आप 38 और 26 के आंकड़े पर मत जाइए। इस वक्त जो देश की राजनीति में दो बड़े धड़े दिखाई दे रहे हैं, इनमें आंकड़ों का खेल असल में है नहीं। असल खेल क्या है? असल खेल है, असल मुद्दा है, असल इश्यू है राजनीति और रणनीति का, politics और स्ट्रेटजी का। और इन दोनों के मामले में politics और स्ट्रेटजी, इन दोनों के मामले में 9 साल में यह पहला मौका है विपक्ष पक्ष को पीछे छोड़ दिया है। यानी सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी, उसको नरेंद्र मोदी जी की जो एक लीडरशिप है, उनके नेतृत्व में जो राजनीति दिखाई देती है BJP एनडीए की, उसको पीछे छोड़ दिया विपक्ष ने। ये पहली दफा 9 साल में हुआ। अब BJP एनडीए का कुनबा दिखाते हुए, जुटाते हुए अब विपक्ष की स्ट्रेटजी का पीछा कर रही है। आगे आगे विपक्ष, पीछे पीछे सत्ता पक्ष। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि ये केवल संख्या का मामला नहीं है, ये दरअसल सोच का है, समझदारी का है, स्ट्रेटजी का है। और स्ट्रेटजी अब तक जो दिखाई पड़ रही है उसमें विपक्षी जो गठबंधन है वो आगे हो गया है। इंडिया, अब वो कह सकते हैं कि अरे आपने भारत क्यों नहीं कहा? अरे भाई हम तय करेंगे, विपक्ष तय करेगा, आप तय करेंगे कौन? कह सकता है ना विपक्ष कि हम तय करेंगे, आप कौन होते हैं तय करने वाले? उन्होंने इंडिया लिया, लेकिन ये इंडिया भारत का पर्यायवाची नहीं है उस तरह से, ये दरअसल उनके गठबंधन का नाम है, क्योंकि उन्होंने अपने गठबंधन का नाम क्या रखा है? Indian National Developmental Inclusive Alliance. अब ये बना इंडिया। तो कोई ये भी नहीं कह सकता कि साहब आपने तो देश का पर्यायवाची बना दिया, अब इंडिया ही बन रहा है, तो जाहिर है वो इंडिया कहेंगे, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं। हां, ये जरूर कोई कह सकता है, खासकर हिंदी क्षेत्रों में, कि भाई आपने हिंदी में क्यों नहीं नारा रखा, तो हिंदी अपना नाम क्यों नहीं रखा? तो देखिए हिंदी में तो इंडिया ही चलेगा। भारत कितने लोग कहते हैं, इंडिया कितने लोग कहते हैं। देश का जो नाम है इंडिया, वो कम पॉपुलर नहीं है भारत के, भारत के हिसाब से अगर देखा जाए तो। जितना पॉपुलर भारत है उतना ही इंडिया है, बल्कि देश विदेश में इंडिया ज्यादा है। और भारतीय जनता पार्टी जो हिंदी, हिंदू, हिंदुस्तान की बात करती है, वो तो हर कार्यक्रम में, हर स्लोगन में, हर जुमले में इंडिया का ही नाम लेती है। इंडिया फर्स्ट, क्या क्या एक दो नारे नहीं है। इंडिया के नाम से भारतीय जनता पार्टी और उसकी अगुवाई वाली सरकार के तकरीबन सारे के सारे नारे इंडिया से शुरू होते हैं। इसलिए इंडिया को अभारतीय कहना या अंग्रेजी का एक रूप बताना, शब्द बताना, मुझे नहीं लगता कि कहीं से भी जाया जाए। इसलिए असम के मुख्यमंत्री को स्वयं सोचना चाहिए। ये कम से कम जो राष्ट्रीय नेतृत्व BJP का है उसने अब तक ये बात शायद नहीं कही है, और कहता है तो वो उसी तरह से खारिज किया जाएगा आम समाज में जो लोगों ने हिमंता बिस्वा शर्मा के बयान को खारिज किया है। अब तक उनकी प्रतिक्रिया उनको लेकर उनके बयान पर बहुत खास नहीं आई है। तो India, Indian National Developmental Inclusive Alliance, तो इसको अगर भारतीय ढंग से यानी हिंदी ढंग से भारतीय भाषा में आ, हिंदी में अगर कोई पेश करना चाहे तो वो कर सकता है। भारतीय राष्ट्रीय विकासशील समावेशी गठबंधन। बेंगलुरु की मीटिंग में विपक्षी दलों की जो थी 26 दलों की, उस बैठक में कुछ लोगों ने, खासकर बिहार के जुड़े जो नेता हैं, नीतीश कुमार जी हैं या लालू प्रसाद जी हैं और कुछ एक और लोगों ने कुछ और नाम भी प्रपोज किए थे। जैसे एक नाम आया था Indian National Alliance, INA। कुछ लोगों ने और भी प्रपोज किया था, लेफ्ट फ्रंट से जुड़े कुछ लोगों ने भी कुछ नाम प्रपोज किए थे, लेकिन जो कंसेंसस इमर्ज की, जिस पर ज्यादा से ज्यादा लोग सहमत थे, वो इंडिया ही था, यानी Indian National Developmental Inclusive Alliance. और इसको निस्संदेह एक सर्वसम्मति इस पर बन गई। शुरू में थोड़ी चर्चा जरूर हुई मीटिंग में, जो मेरी जानकारी है, मेरे जो बैठक में मौजूद जो सूत्र हैं वो जो बताते हैं कि कुछ राय अलग-अलग आई, लेकिन बाद में सहमति हो गई। तो इसलिए जो मीडिया के एक हलके में ये जो खबर चल रही है कि कुछ लोग नाराज होकर चले गए पहले, मुझे लगता है कि उस खबर में कुछ भी दम नहीं है, बिल्कुल निराधार है। ऐसा मुझे जो लगता है या मेरी जो जानकारी है वो इसी तरह की है। और दूसरी बात दोस्तों कि पहले मामले में तो इस फ्रंट ने, अलायंस ने, मोर्चे ने, जो भी आप कह लीजिए, उसने वाकई भारतीय जनता पार्टी लेड एनडीए को पीछे छोड़ दिया। संख्या, संख्या कुछ नहीं होती है, गुण, क्वालिटी सबसे महत्वपूर्ण बात है। और क्वालिटी में, politics की क्वालिटी में, स्ट्रेटजी की क्वालिटी में आज एनडीए 38 दल, दलों का भले झुंझुना बजाता रहे, लगातार वो आवाज़ें जो हैं इधर से उधर होती रहें झुंझुने की, लेकिन सबको मालूम है कि इसमें 3-4 दलों के अलावा और जो दल हैं उनका कोई बहुत खास अर्थ नहीं है। हम सभी दलों की इज्जत करते हैं, सभी दल रजिस्टर्ड हैं, लेकिन भारत में तो कई हजार, आई मीन ढाई हजार से के आसपास, शायद उससे कुछ ज़्यादा दल रजिस्टर्ड हैं। तो उस रजिस्टर्ड दलों का मतलब नहीं है, सवाल है कि जनाधार वाले दल कितने हैं। BJP को अच्छी तरह मालूम है कि उनके गठबंधन में चार ही पांच ऐसे दल हैं जिनका वाकई उनका कोई अर्थ है, महत्वपूर्ण है, खासकर लोकसभा चुनाव के मद्देनजर। कुछ एक दल हो सकते हैं जो राज्यों तक केवल सीमित हैं। तो दूसरी जो बात जो मैं कहना चाहता हूं कि संख्या पर मत जाइए, जाइए गुण पर। और गुण के मामले में जो साझा बयान कल जारी हुआ, जिस पर आमतौर पे टीवी पूरब में, अखबारों में भी, अखबारों में कुछ एक अंग्रेजी के अच्छे अखबारों को छोड़ दिया जाए तो ज़्यादातर, ज़्यादा तौर पे उसकी चर्चा नहीं हुई है, और यूट्यूब चैनलों पर तो बिल्कुल उसकी चर्चा नहीं की जा रही है। वो ये है कि जो स्टेटमेंट, जो ज्वाइंट एक स्टेटमेंट बना कल की बैठक में बेंगलुरु की, वो बहुत महत्वपूर्ण है। और वो ये बताता है कि ये जो एलायंस है इंडिया, वो क्या डॉक्यूमेंट लेकर आने वाला है, उसका पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव क्या है, उसकी आइडियोलॉजी क्या होगी, क्या अलग-अलग सुरों में अब तक बोलने वाले कुछ एक लोग जो इस अलायंस में शामिल हुए हैं, क्या वो सहमत हो जाएंगे कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के लिए? अब जैसे अरविंद केजरीवाल हैं, सभी जानते हैं कि अरविंद केजरीवाल आमतौर पे एक बहुत इंडिविजुअलिस्टिक किस्म की स्टाइल में काम करने वाले नेता हैं, वो भी क्या इस पर सहमत हो जाएंगे? कल की बैठक से जो संकेत मिले, और निश्चित रूप से ये विपक्ष के समर्थकों के लिए ये शुभ लक्षण है, आ, क्योंकि, क्योंकि बहुत सारे लोग जिनसे ज्यादा आशंका थी वे पूरी सहमति के साथ कल जुड़े हैं और साझा बयान पर सबकी सहमति बनी है। और जो साझा बयान जारी हुआ है बेंगलुरु में, वो सर्वसम्मति से, और उसमें महत्वपूर्ण जो कुछ बिंदु उठाए गए हैं वो ये हैं: नफरत की राजनीति का खात्मा करना, महिलाओं, दलितों, आदिवासियों और कश्मीरी पंडितों के दमन उत्पीड़न के बारे में एक स्टैंड लिया है, सामाजिक, आर्थिक, शैक्षिक रूप से जो बैकवर्ड हिस्से हैं समाज के, उनके साथ न्याय करने की बात है। पहले कदम के रूप में जातिवार जनगणना की मांग की गई है, यानी कास्ट वाइज जो आ, सेंसस है उसकी मांग की गई है, और ये कहा गया है कि इसको हम आ, हर कीमत पर उठाएंगे। सरकार से असहमत या विरोधी लोगों का जो दमन है, जो उत्पीड़न चल रहा है, उसके खिलाफ आवाज़ बुलंद करेंगे और अगर हम सत्ता में आते हैं तो उसको ख़त्म करेंगे। इतिहास के पुनर्लेखन की साजिश को रोकना, सोशल हार्मोनी बिगाड़ने की कार्रवाई को रोकना, आइडिया ऑफ इंडिया यानी संवैधानिक लोकतंत्र की रक्षा जिसमें सेकुलर डेमोक्रेसी, आर्थिक, संप्रभुता, सामाजिक न्याय, फेडरलिज्म की रक्षा है। मणिपुर पर प्रधानमंत्री की खामोशी का को लेकर वक्तव्य वक्तव्य में उल्लेख किया गया है। इसके अलावा सरकार फेडरल स्ट्रक्चर पर जिस तरह अटैक कर रही है और इसके संदर्भ में दिल्ली के अध्यादेश की खास तौर पे चर्चा है, जिसको पूरी तरह सिरे, सिरे से खारिज किया गया है इस ज्वाइंट स्टेटमेंट में। इसके अलावा लगातार निरंकुश ढंग से जिस तरह विपक्ष और अन्य लोगों पर केंद्रीय एजेंसियों का हमला हो रहा है, उनका मिसयूज किया जा रहा है, उसको इसमें शामिल किया गया है। तो कहने का मतलब यह है कि ये बताता है कि किस तरह विपक्ष की जो तैयारी है और किस तरह वो अपना एजेंडा तय कर रहा है, उसमें क्या-क्या महत्वपूर्ण पॉइंट होंगे, क्या-क्या महत्वपूर्ण बिंदु होंगे। दोस्तों, 11 सदस्यीय एक कमेटी बनाने की बात है जो मुंबई में जो अगला जो कॉन्फ्रेंस होने वाली है विपक्षी दलों की, उसमें न केवल 11 लोगों की कोऑर्डिनेशन कमेटी तय होगी बल्कि कन्वीनर भी तय हो जाएगा। अब कन्वीनर होंगे या कन्वीनर्स होंगे, क्योंकि एक प्रपोजल जो हमने सुना है वो ये भी है कि दो कन्वीनर बनाए जाएं, लेकिन इस पर कंसेंसस बनानी पड़ेगी। और मैं समझता हूं कि मुंबई में फैसला होने से पहले इंटरनल एक कंसल्टेशन के जरिए विपक्ष के ये नेता बनाना चाहेंगे। तो एक तो ये, दूसरी बात जो सुनी है हमने दोस्तों अपने ऐसे कुछ राजनीतिक सूत्रों के जरिए जिन पर भरोसा मैं कर सकता हूं कि एक चर्चा यह भी है कि इस गठबंधन इंडिया का एक चेयरमैन भी चुना जाए, जिस तरह यूपीए का एक चेयरमैन चुना गया था और वो थी चेयरपर्सन के रूप में श्रीमती सोनिया गांधी। हालांकि वो चयन जो था बाद में हुआ था, हम सब जानते हैं, लेकिन एक राय उभर कर आ रही है विपक्षी दलों के एक हलके में कि इंडिया नामक इस गठबंधन का, यानी इंडिया नामक इस अलायंस का कन्वीनर तो हो ही, एक चेयरमैन भी हो, अध्यक्षता जो करे, कन्वीन करने का जो काम है, कोऑर्डिनेशन का जो काम है कोऑर्डिनेशन कमेटी के अंदर और अन्य जगहों पर, वो कन्वीनर्स करें या कन्वीनर करे और चेयर करे। दिशा निर्देश का काम जो है, मार्गदर्शन का काम जो है, उसमें जो महत्वपूर्ण रोल अदा करे वो चेयरपर्सन करे या चेयरमैन करे। और दोस्तों, आज एक महत्वपूर्ण जो सूचना मैं आपसे शेयर कर रहा हूं इस वीडियो के जरिए कि इसके लिए मल्लिकार्जुन खड़गे कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष, उनका नाम बहुत शिद्दत के साथ लेने वाले लोगों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। श्रीमती सोनिया गांधी बिल्कुल इच्छुक नहीं है, ऐसा बताया जाता है। वो बिल्कुल इच्छुक नहीं है कि उनको किसी भी तरह से लीडरशिप में लाया जाए। वो बेंगलुरु की बैठक में मौजूद थी, पटना में मौजूद नहीं थी। तो प्रेस के एक हिस्से में, मीडिया के एक हिस्से में अटकलें लगाई जाने लगी कि लगता है चेयरपर्सन यूपीए की तरफ फिर सोनिया गांधी बनने वाली हैं। लेकिन कांग्रेस ने साफ कर दिया है कि ऐसी कोई दिलचस्पी किसी भी नेहरू गांधी परिवार के व्यक्ति की नहीं है। और ये जो रिप्रेजेंटे, ये जो प्रतिनिधित्व है उसको लेकर कांग्रेस न तो पीएम चेहरे को लेकर, न तो अध्यक्षता को लेकर उसको कोई इसकी, इस, इसके, इसको लेकर वो जोर नहीं देगी। उसके लिए ये कंसर्न नहीं है। उसके लिए जो कंसर्न है कि कैसे भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई वाली जो सरकार है, जो समूचे देश में एक खास ढंग की राजनीति स्थापित करने की कोशिश कर रही है और संवैधानिक लोकतंत्र को छिन्न भिन्न कर रही है, उसके विरुद्ध कैसे एक साल सार्थक मीनिंगफुल ऑल्टरनेटिव बिल्ड किया जाए जो जनता को न्याय दिला सके, जो समाज को बचा सके, जो लोकतंत्र को सेव कर सके। तो ये सबसे महत्वपूर्ण जो काम है वो ये है इस अलायंस का। और ऐसी स्थिति में दोस्तों, अपोजिशन के अलग-अलग पार्टियों के नेताओं के बीच में आपसी कंसल्टेशन के दौरान एक राय उभर रही है कि क्यों न मल्लिकार्जुन खड़गे की अध्यक्षता ये अलायंस स्वीकार करे। और अगर अलायंस को चुनाव में जीत मिलती है तो क्या ठिकाना। बहुत सारे लोग यह भी कहें कि भारत को छिहत्तर सालों के बाद सतहत्तरवें साल में आजादी के क्यों नहीं भारत को उसका एक दलित प्रधानमंत्री मिले, और इस तरह से देश में अब तक कोई दलित प्रधानमंत्री नहीं बना, तो हो सकता है कि मल्लिकार्जुन खड़गे की अगुवाई में यह अलायंस अगर जीतता है, कल्पना कीजिए वो चेयरमैन बनाए जाते हैं और चुनाव में उतरता है ये एकजुट होकर ये अलायंस, और सभी लोग सर्वसम्मति से उनका नाम आगे करते हैं और वो प्रधानमंत्री बन जाते हैं, तो निश्चित रूप से भारत को पहला दलित प्रधानमंत्री मिलेगा। क्यों? क्योंकि अंबेडकर से लेकर जगजीवन राम तक, कांशी राम से मायावती तक नाम अनेक लिए गए, लेकिन कभी उत्पीड़ित समाज के समाज के सबसे जो उत्पीड़ित वंचित लोग हैं उनके बीच से कभी कोई प्रधानमंत्री नहीं बना। तो अगर मल्लिकार्जुन खड़गे बनते हैं तो भारतीय जनता पार्टी के लिए, उसके हिंदुत्व एजेंडे के लिए बहुत बड़ी मुश्किल पैदा हो जाएगी, बहुत बड़ा, बहुत बड़े झमेले में पड़ जाएगी भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस जो उसको निर्देशित करता है। ये जो अलायंस है अगर टिका रहता है, अगर ताकत बटोरता है, तो जो साझा बयान में जो पॉइंट उभर कर आए हैं, उसी का एक्सपेंशन एजेंडे में किया जा सकता है, कार्यक्रम में किया जा सकता है, और ये विपक्ष का एक बहुत कारगर मोर्चेबंदी होगी विपक्ष की तरफ से, जो भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किल पैदा करेगी और मुश्किलें दिखाई भी दे रही हैं। ये महज संजोग नहीं है कि जिस भारतीय जनता पार्टी के ले देकर पांच छह ही एलाई हैं, ठीक से अगर देखा जाए तो वो अड़तीस का झुनझुना बजाने लगी अचानक, अड़तीस हो गए, अड़तीस हो गए। अरे भाई कौन कौन है जो आप में थे उनको निकाला, फिर बाहर बुलाया, फिर उनके कई खंड खंड हो गए और कई खंड खंड को फिर आपने कहा कि ये अलग अलग पार्टियां बन गई हैं, तो अड़तीस दिखा दिया। इसके अलावा दोस्तों एनडीए का के नेताओं को आमंत्रण देना और दिल्ली में अचानक बैठक बुलाने का फैसला, ये अपने आप बताता है कि कहीं ना कहीं विपक्ष की पहल से एक बौखलाहट है, एक बौखलाहट है, वरना मीटिंग तो पहले नहीं बुलाई गई थी। दूसरी बात, प्रधानमंत्री जी तो हमेशा कहते थे एक अकेला, लेकिन अब वो बार बार जोर दिया जा रहा है अड़तीस, अड़तीस, थर्टी एट, थर्टी एट। फिर प्रधानमंत्री का बैठक के बाद राष्ट्र के नाम भाषण जैसा भाषण, संदेश जो सभी जगह ब्रॉडकास्ट किया गया, धारा प्रवाह खासकर टेलीविजन चैनलों पर, और उसमें मैं ये नहीं कहूंगा, मैं कम से कम आ, इस तरह की ऑब्जेक्टिविटी एक जर्नलिस्ट को मेंटेन करना चाहिए, मैं बिल्कुल नहीं कहूंगा कि वो भाषण बेअसर था। प्रधानमंत्री ने उसमें उसमें एक आ, दिखाई दे रहा था कि कहीं ना कहीं घबराहट जरूर है, लेकिन उनके भाषण में बहुत सारे आइडियोलॉजिकल पॉलिटिकल इश्यूज थे और खासकर इंक्लूसिव politics के लिए, खासकर उन्होंने समाज के जो वंचित तबके हैं उन पर बहुत जोर दिया। तो भाषण अगर देखा जाए प्रधानमंत्री का तो वो महत्वपूर्ण था, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन ये कहीं ना कहीं जो विपक्ष की मोर्चेबंदी है इंडिया के नेतृत्व में, इंडिया अलायंस के नेतृत्व में, उससे एक बेचैन घबराहट भी एनडीए में, भारतीय जनता पार्टी में, आरएसएस में दिखाई पड़ रही है। दोस्तों, आज बेंगलुरु की बैठक के निष्कर्षों पर, नतीजों पर इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।